स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Charbhuja Emitra में। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि आप कैसे जो जॉब मेले का जो रजिस्ट्रेशन है वो कर सकते हैं। अगर आपके पास भी ये क्यूआर कोड आया है तो इसे आपको स्कैन करना है, आप इस साइट पर ऑफिशियली आ जाएंगे। यहाँ पर आप देखें तो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलेगा। सबसे पहले आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर लिख देना है। जैसे आप यहाँ पर लिखेंगे उसके बाद आपसे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, तो आप अपना मोबाइल नंबर जो आपका चालू हो वो आप यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ आपको अपने डॉक्यूमेंट के हिसाब से एकदम परफेक्टली भर देनी है। तो जो भी आपकी डॉक्यूमेंट है वो एकदम आपको सही से भर देनी है ताकि ये किसी प्रकार की कोई इसमें समस्या ना हो। तो इसमें हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा कंपनीज़ हैं जिनके अंडर में ये जॉब मेला लगेगा और आप चाहें तो कुछ प्रेफरेंस भी दे सकते हैं, वो आगे वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस प्रकार आप प्रेफरेंस भी दे सकते हैं कंपनी को लेके। तो इसमें आप देखें तो ये आप डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले अपना जो जेंडर है वो सिलेक्शन कर लेना है। जेंडर सिलेक्शन के बाद आपको अपना फुल एड्रेस है वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। तो आपका जो भी एड्रेस है वो आपको कंप्लीट लिखना है, ब्लॉक के हिसाब से आपको कंप्लीट इसमें लिख देना है। तो हम यहाँ पर हमारा जो फुल एड्रेस है वो यहाँ पर लिख देते हैं। तो आप भी अपना जो कंप्लीट एड्रेस है वो यहाँ पर आपको भर देना है। उसके बाद आपको पिन कोड भरना है, तो जो भी आपके एरिया का पिन कोड लगता है वो आपको कंप्लीट यहाँ पर लिख देना है। तो काफ़ी सिंपल सा है। यहाँ पर आप देखें तो हमने हमारा जो एड्रेस है वो हमने लिख दिया है। इसके बाद में हमें अपना जो पिन कोड है वो हमें यहाँ पर हमें भर देना है। तो जब तक ये पिन कोड और एड्रेस हम लिख रहे हैं तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियो आपके साथ में और शेयर कर सकें। यहाँ पर आपको अपना पिन कोड भरना है। उसके बाद में आपको होम डिस्ट्रिक्ट भरनी है। तो होम डिस्ट्रिक्ट में हमारा जो राजसमंद है वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में आपकी क्वालिफिकेशन आपको भरनी है कि आपने क्या किया हुआ है, तो ये आपको कंप्लीट लिख देना है। उसके बाद में आप देखें तो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है या नहीं वो यस नो करना है। इसके बाद में आपको एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस का या फिर फ्रेशर है तो फ्रेशर भर सकते हैं। इसके बाद में आपको अपना जो आधार कार्ड नंबर है या फिर आपके पास अगर जन आधार कार्ड नंबर है तो दोनों में से जो भी अवेलेबल है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद में आपको अपना स्कूल का मीडियम लिखना है और आपको अंग्रेजी लिखनी है कि आपको कितनी इंग्लिश आती है। उसके बाद में अगर आप देखें तो नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर दर्ज कर लेना है। ओटीपी हम दर्ज कर लेते हैं। उसके बाद में हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको तीन प्रेफरेंस देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा नीचे आप देखें तो यहाँ पर आपको लिस्ट आ जाएगी कि कहाँ पर कितनी वैकेंसीज अवेलेबल है। तो यहाँ पर आपको सभी प्रकार की जो कंपनीज है वो आपको देखने को मिल जाएगी। हर कंपनी के पीछे अगर आप देखें तो कुछ स्पेशल क्वालिफिकेशन है तो वो भी दी हुई है, तो वो भी आप देख सकते हैं। उसके हिसाब से भी आप चाहें तो भर सकते हैं।
तो हम हमारे क्वालिफिकेशन के हिसाब से इसमें फिलअप कर देंगे। तो हम नॉर्मली हम कंप्यूटर ऑपरेटर और इस टाइप में ही क्वालिफिकेशन है हमारे पास, तो हम वही हम इसमें फिलअप करेंगे क्योंकि हमें ऐसी अलग से कोई नॉलेज नहीं है जो कि हम अलग से भर पाएँ। तो यहाँ पर हम हमारा जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर लिख देते हैं और एक एक करके हमें तीन प्रेफरेंस यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। तो हम इनमें से कोई भी तीन चयन कर लेंगे। यहाँ पर आपको नीचे ग्रीन कलर में अगर आपको दिख रहा हो तो वहाँ पर आपको कंप्लीट जो पोस्ट है अलग अलग जो उदयपुर में अवेलेबल है, हमने उदयपुर का ओके किया है तो कौन सी अवेलेबल है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो इसमें कितनी पोस्ट अवेलेबल है वो भी आप चेक कर सकते हैं। एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ कि ये हम उदयपुर का भर रहे हैं, आपके पास भी आपका Job Fair अगर आप देखें तो आपको अखबार में भी कटिंग मिल जाएगी, तो उसमें भी आपको अलग अलग जो अपना स्थान है उस हिसाब से आपको अपना जो Job Fair है उसका आप फॉर्म भर सकते हैं। तो उसके बाद में आपको इस प्रकार का एक पास देखने को मिल जाएगा। इस पास को आप पीडीएफ के रूप में सेव करके आप प्रिंट निकालना पड़ेगा, या फिर आप देखें तो आप इसे अपने पास पीडीएफ के रूप में भी सेव रख सकते हैं। बाकी प्रिंट निकाल कर आपको इस Job Fair में जाना होगा और वहाँ पर आपको जो भी कंपनी है उसमें इंटरव्यूज़ कुछ होंगे तो वो आपको वहाँ पर जाकर आगे की प्रक्रिया करनी होगी। तो इस प्रकार आप आसानी से घर बैठे इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ये फ्री कॉस्ट है और आप इसके लिए।